दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। चलिए आज के वीडियो में हम लोग पढ़ते हैं कि सतत विकास क्या है। तो इसी के टॉपिक पर हम लोग आज बात करने वाले हैं, तो ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए सतत विकास होता क्या है। देखिए सतत विकास होता क्या है तो भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकताओं से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी के आवश्यकताओं को पूरा करते हुए विकास करना ही सतत विकास कहलाता है। इसे संधारणीय विकास या टिकाऊ विकास भी कहा जाता है। देखिए सतत विकास होता क्या है समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास इतना संसाधन है, हमारे पास इतना संसाधन है और हमें इसका उपयोग भी करना है, क्योंकि हमें विकास करना है तो इसका उपयोग भी करना होगा, तो हमें इसका उपयोग भी करना है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में उपयोग नहीं करना है, सिर्फ उतना ही करना है जितना कि काम चल सके। मतलब जितना कि विकास के लिए ज़रूरी है केवल उतना ही संसाधन उपयोग करना है और हमें भविष्य के लिए बचा करके रखना है। अब आप कहेंगे प्रकृति में तो, दुनिया में तो टोटल मतलब बहुत सारे संसाधन हैं, तो सबका उपयोग इतना जल्दी ख़त्म थोड़े हो जाएगा। लेकिन जो संसाधन हैं वो सीमित मात्रा में है, प्राकृतिक संसाधन जितने भी है वो सब सीमित मात्रा में है। तो सीमित मात्रा में संसाधन है तो वो दुनिया में तो कितनी आबादी है ना, टोटल 2.5 बिलियन, ठीक है, उतनी आबादी है, उतना अगर लोग उपयोग करने लगे अगर तो क्या होगा, पूरे संसाधन एकदम कम ही समय में ख़त्म हो जाएगा। तो उसको बचा करके रखने के लिए, भविष्य की पीढ़ियों को बचा करके रखने के लिए उसका सीमित उपयोग करना जरूरी है। इसलिए भविष्य के लोगों के लिए बचेगा, वरना वो लोग कहेंगे कि हमारे पूर्वज जो थे सभी संसाधन खत्म कर दिए, अब हम लोग क्या उपयोग करें। तो जितने भी संसाधन हैं उसका उपयोग करते हुए भविष्य की पीढ़ियों के लिए बचा करके रखना, भविष्य में आने वाली पीढ़ियों के लिए बचा करके रखना ही सतत विकास कहलाता है। सतत विकास से ही पता चल रहा है, सतत मतलब होता है लगातार, और विकास तो लगातार विकास करते रहना, यानी आप विकास किए उसके बाद आने वाली पीढ़ियां भी विकास करेंगी, उसके बाद उसके आने वाली पीढ़ियां भी विकास करेंगी, तो इस तरह से लगातार विकास करना ही सतत विकास कहलाता है। यहाँ तक आप समझ गए। सतत विकास को लेकर के ही जो है एक सम्मेलन रखा गया था, पृथ्वी सम्मेलन। चलिए उसको मैं बताता हूँ, उसके बाद उद्देश्य को भी बताऊंगा इसके। देखिए सतत विकास को लेकर के ही एक बार जून उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, कब? जून उन्नीस सौ बानवे में, जून उन्नीस सौ बानवे में जो है एक सम्मेलन रखा गया, पृथ्वी सम्मेलन।
पहली बार पृथ्वी सम्मेलन रखा गया था जून उन्नीस सौ बानवे में। कहाँ पर रखा गया था? ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में। ठीक है, ब्राजील के रियो डी जेनेरो, याद रखिएगा, रियो डी जेनेरो शहर में एक पृथ्वी सम्मेलन रखा गया था पहली बार सतत विकास को लेकर के, कि हमें तो इसमें मतलब सौ से अधिक राष्ट्र के जो है देश के लोगों ने इसमें, प्रमुख लोगों ने इसमें भाग लिया था। और इसका मतलब इसलिए रखा गया था यह मीटिंग या सम्मेलन कि हमें सतत विकास को बनाए रखने के लिए क्या उपाय करना चाहिए, इस चीज़ पर बात करने के लिए रखा गया था यह। तो कहाँ पर रखा गया था? ब्राज़ील के रियो डी जेनेरो शहर में। ठीक है, इसी को प, प्र, जो है प्रथम पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है और रियो डी जेनेरो सम्मेलन भी कहा जाता है। याद रखिएगा, आपके एग्जाम में भी आ जाता है ये। तो रियो डी जेनेरो सम्मेलन जब हुआ तो उसमें रखा गया कि हमारे जो है संसाधन, बात रखा लोगों ने कि हमारे पास तो पृथ्वी पर संसाधन बहुत ही सीमित मात्रा में है, अगर उसका इसी तरह अंधाधुंध उपयोग होता रहा तो आने वाली पीढ़ियों के लिए जो है संसाधन नहीं बचेगा, संसाधन समाप्त हो जाएगा आने वाली पीढ़ियों के लिए। तो आने वाली पीढ़ियाँ क्या उपयोग करेंगी, इस बात को लेकर के यह मीटिंग रखा गया। और इसमें कुछ नियम भी बनाए गए, कुछ नियम कानून भी बनाए गए, कुछ सीमा भी बनाई गई कि हाँ हमें संसाधनों का इतना ही उपयोग करना है। ये मैं बताऊंगा अभी आगे। जो है इसके पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो रियो डी जेनेरो सम्मेलन है उसमें एक एजेंडा 21 भी पारित किया गया। एजेंडा 21 क्या है? जैसे एजेंडा 21 जो है, एजेंडा 21 भी पारित किया गया था उस समय आ, उसी जो है पृथ्वी सम्मेलन में। उसको भी मैं आपको बताता हूँ एजेंडा 21 क्या है, बहुत लोगों को नहीं पता होता है। तो एजेंडा 21 पारित हुआ था और एजेंडा 21 जो है एक मतलब कार्य सूची का नाम है। जैसे मान लीजिए कि कोई आप लिस्ट बनाते हैं कि हाँ हमें ये कार्य करना है, मान लीजिए ये काम करना है, उसके बाद फिर ये काम करना है और ये भी काम करना है, ये भी काम करना है और ये भी काम करना है। मतलब जितने भी काम करने हैं और कब करने हैं ये सभी लिखा हुआ रहे अगर एक लिस्ट में, तो उसी को कहते हैं एजेंडा 21। मतलब जो वियना सम्मेलन हुआ उसमें लिखा गया कि हाँ हमें पर्यावरण को बचाए रखने के लिए ये नियम बनाने हैं, ये उपाय करने हैं और फिर इतना संसाधन का उपयोग करना है, ये सभी लिखा हुआ है। उसी को नाम दिया गया, उसी कार्य के सूची को नाम दिया गया, उसी लिस्ट को नाम दिया गया एजेंडा 21। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते थे कि एजेंडा 21 क्या है। तो जितने भी जो है प्रथम पृथ्वी सम्मेलन में जो बनाए गए कार्यसूची को, सतत विकास के लिए बनाए गए कार्यसूची को ही एजेंडा 21 कहा जाता है। इसको आप लोग समझ लीजिए।
अब चलिए हम लोग जानते हैं कि जो है एजेंडा 21 पारित किया गया तो उसके लक्ष्य क्या थे, यानी प्रथम पृथ्वी सम्मेलन जब हुआ तो उसके लक्ष्य क्या बनाए गए कि क्या करना है हमें, इसके इस मीटिंग का क्या लक्ष्य हुआ, इस मीटिंग को रखा गया तो उसका क्या मतलब उद्देश्य है। ठीक है, तो देखिए सतत विकास का उद्देश्य मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर उन्होंने ही बताया कि हाँ हमें ये कार्य करने हैं, आगे आने वाले समय में ये होना चाहिए। देखिए सतत विकास का उद्देश्य क्या है कि लोगों के जीवन स्तर को ऊंचा और आर्थिक रूप से मजबूत करना, वातावरण को स्वच्छ और शुद्ध करना, आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना, लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि प्राकृतिक संसाधन के भंडार सुरक्षित रहें। मतलब कि लोग विकास भी करें लेकिन प्राकृतिक संसाधन के भंडार सुरक्षित रहने चाहिए भविष्य के लिए, उसको नष्ट नहीं होना चाहिए और उतना ही उपयोग करें जितना की आवश्यकता है, उससे ज़्यादा उपयोग न करें। और भी आगे एक उद्देश्य है कि पर्यावरण भंडार तथा भविष्य की पीढ़ियों को हानि पहुंचाए बिना मानवीय एवं भौतिक पूंजी के संरक्षण और वृद्धि के लिए आर्थिक विकास को तीव्र करने का लक्ष्य रखना। मतलब कि आर्थिक वृद्धि भी तीव्र करना, आर्थिक वृद्धि तीव्र करना, लेकिन संसाधनों का जितना हो सके जितना हो सके कम उपयोग करना। तो जितना भी कम उपयोग हो सके उतना उपयोग करते हुए, एकदम कम उपयोग करते हुए आर्थिक विकास को तीव्र करना, यही लक्ष्य रखा गया था प्रथम पृथ्वी सम्मेलन में। ठीक है, ये चार लक्ष्य मैंने आपको बता दिए। तो प्रथम पृथ्वी सम्मेलन जब हुआ था तो उसी में ये सभी लक्ष्य बनाए गए थे कि हाँ हमें ये आने वाले समय में इतना हमें कार्य कर लेना है। तो यही था प्रथम पृथ्वी सम्मेलन और सतत विकास। तो अब चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अब अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर कोई टॉपिक आपके पास है तो कमेंट कर सकते हैं।